Hello and welcome top defence news की एक फ्रेश एपिसोड में आप सबको तहे दिल से स्वागत है। मैं मनोज आपके साथ। फ्रेंड्स, आज की इस टॉपिक हम बात करेंगे जापानी वैज्ञानिक ने क्या है chandrayaan-4 यानी कि chandrayaan-4 की लेकर नया खुलासा, जानिए क्या है मिशन। देखिए फ्रेंड्स, जो अपडेट आ रहा है, भारत japan मिलकर नया मून मिशन शुरू कर रहे हैं। यदि हम बात करेंगे मिशन का नाम भारत में chandrayaan-4 के नाम से जाना जा रहा है, जबकि उसका असली नाम है लुपेक्स यानी लूनर पोलर। तो फ्रेंड्स, ये कहीं ना कहीं एक रोचक चीज़ है जहां पर भारत और japan के मिलित संघ में चीज़ों को आगे अपडेट किया जाएगा। तो यहां पर एक्सप्लोरेशन लाइक एक्सप्लोरेशन मिशन के तहत जो अपडेट आ रहा है, ठीक है। तो इस मिशन के बारे में बता रही है कि japan space agency को दो साइंटिस्ट के तरफ ये अपडेट हो रहा है, लाइक दोनों यहाँ पर मैं भी यहाँ पे ISRO का साइंटिस्ट और लाइक japan का साइंटिस्ट मिलकर इसको अपडेट करे। तो यहाँ पर जो अपडेट आ रहा है साइंटिस्टिक इनोस और साथ साथ हीरो हीरो क्लेफ्ट एंड फ्यूजिक नाटोस, ओके, तो ये भी अपडेट हो सकता है। तो यहाँ पर लुपकेस उसल में लाइक अंतर्राष्ट्रीय मिशन है जिसे मुख्य रूप से ISRO और Japan space agency J A X A मिलकर कर रहे हैं। तो यहाँ पर jaxa चांद पर चलने वाले रोवर बनाएगी और हमारी लैंडर बनाएगी, लाइक हमेशा लैंडर बनाएगी। तो NASA और यहाँ पर European space agency E S A इसमें लगने वाले अत्यावश्यक सामग्री को अपडेट कर सकता है यहाँ पर फ्रेंड्स। तो जो कि अपडेट आ रहा है, will make observation instrument, this instrument will be installed on the over like on the rover. तो रो, रोवर में जो इंस्ट्रूमेंटेशन लगेगा <clears throat> तो इसको European space agency E S A बनाएंगे, ठीक है। तो और एक अपडेट आ रहा है कि लुपेक्स मिशन, ठीक है, लुपेक्स मिशन में चांद की दक्षिण ध्रुव पर लैंडर रोवर उतरा जाएगा। यह मिशन दो हज़ार छब्बीस अट्ठाईस के बीच पूरा हो सकता है। इसे लेकर चारों देश की साइंटिस्ट काफ़ी लाइक सकारात्मक है, पॉजिटिव वे में काम कर रहे हैं। भारत की इस मिशन के लिए लैंडर बनाना है, जबकि रोवर और रॉकेट japan की होगी। तो ये कहीं ना कहीं अपने अपने बड़ी बात है। लाइक फिट में लेजर से चांद को सतह के अंदर पानी का खोजता हुआ अपडेट रहेगा। लाइक लुपकेस का ये रोवर इस तहत काम करेगा। भारत और japan की वैज्ञानिक chandrayaan-4 मिशन की काफ़ी कुछ बदलाव करेंगे और इस साल अप्रैल में लाइक यदि हम बात करेंगे जापानी डेलीगेशन भारत आए थे, तो इस हिसाब से इन्होंने ये बताया कि हीरो उस डेलीगेशन में शामिल थे और डेलीगेशन में चंद्रमा पर लैंडिंग साइट के बारे में इशारा से बातचीत किए थे। तो उस हिसाब से आप देखेंगे कहीं ना कहीं यहाँ पर I D T I रियार्स के गए थे, साथ ही ही उन्हें लैंडिंग लोकेशन का भी खोज किया गया था, लाइक ठीक है। तो रोवर अपने लैंडर की चांद की सतह के अंदर ही सफल हो जाएगा। तो इस हिसाब से एक प्लानिंग उन लोगों ने पहले से किए थे कि कैसे क्या चीज़ को अपडेट किया जाएगा। तो इसके अलावा रोवर एंटीना, यदि हम बात करेंगे रोवर एंटीना टेलीमेट्री और पूरी प्रोजेक्ट के सिस्टम पर भी चर्चा कर रहे थे। तो पूरे मिशन में कुल वजन यदि हम बात करेंगे छह हज़ार के जी यानी कि किलोग्राम होगी, जबकि फोलेट का वजन तीन सौ पचास के जी होगा और आसपास होंगे। साल दो हज़ार उन्नीस में भारत और japan की लुफेक्स मिशन में अमेरिका अंतरिक्ष एजेंसी NASA के भी शामिल करने की चर्चा हो रही थी। तो इसमें सफल लेने के बाद उसे रोवर के अंदर जांच के लिए डाला जाएगा और रोवर का उम्र अपडेट किया जाएगा। अगर यह मिशन सफल होता है तो भारत japan मिलकर चंद्रमा की सतह पर एक दशमलव पाँच मीटर गहर गड्ढा खोदकर वहां से मिट्टी का सफल लाइक स्पेलिंग टेस्टिंग कर सकते हैं। इसमें ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार जी पी आर का इस्तेमाल भी हो सकता है। गड्ढा करने के पहले रोवर मिट्टी के अंदर मौजूद मिट्टी के अंदर मौजूद पानी की खोज करेगा। इसके लिए वह लेजर तकनीक के मदद को लेकर उस पटे में सफल रोवर के अंदर डाला लाइक जा चुका है या इस चीज़ का पानी का खोज करने के बाद इसको वो प्रोग्रेस भी कर सकता है। तो लेजर की जब मिट्टी के अंदर पानी के मौजूदगी दिखाएगी देखिए, तब वह अपने ड्रिलिंग मशीन के जरिए इस मिट्टी के सफल जमा करेगी। उसके बाद उसे सफल के वह अपने अंदर मौजूदगी में एक यंत्र डालकर उसके जांच करेगी और इस जांच से यह पता चलेगा कि चंद्र की सतह पर नीचे लाइक चंद्र में नीचे पानी का खोजना मौजूदगी है या नहीं है, उस हिसाब से वहाँ पर आगे जनजीवन पॉसिबल है या नहीं है वो भी अपडेट हो सकता है। तो फ्रेंड्स ये कुछ अपडेट था chandrayaan-4 के बारे में। आज का टॉपिक कैसा लगा जरूर कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। तब तक के लिए keep watching top defence news.